नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कोलेस्ट्रॉल कम करने के उपाय के बारे में। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। अक्सर आपने लोगों को कहते सुना होगा कि मेरा कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है, सोच रहा हूँ कि एक्सरसाइज शुरू कर ही दूँ। एक्सरसाइज तो कोलेस्ट्रॉल मरीजों के लिए ज़रूरी ही है। इसके साथ ही डाइट में क्या और कैसे ले, ये भी ध्यान रखने की ज़रूरत है, जिससे कोलेस्ट्रॉल कम करने में आसानी हो सके। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप किस प्रकार अपना कोलेस्ट्रॉल कम कर सकते हैं। आमतौर पर जिनका कोलेस्ट्रॉल बड़ा होता है वे परहेज रखते हैं बटर से, घी से और फैट से। कम लोग ये जानते होंगे कि आटे में थोड़े से बदलाव करने से कोलेस्ट्रॉल को कंट्रोल करने में मदद मिलती है। ओट्स से कोलेस्ट्रॉल कम होता है। गेहूं के आटे में ओट का आटा और चौकोर मिलाकर इसकी रोटियां खाने से कोलेस्ट्रॉल को कम किया जा सकता है। आमतौर पर ओट्स को लोग ब्रेकफास्ट सीरियल के रूप में खाते हैं, लेकिन ओट का आटा बनाकर उसमें मौजूद सोल्यूबल फाइबर कोलेस्ट्रॉल को कम करता है। एक किलो आटे में एक तिहाई ओट का आटा मिला लें। एक चम्मच चकोर को भी आटे में मिक्स कर सकते हैं। इससे गूंदने के लिए दही या दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही करी पत्ते के चूरे को आटे में मिलाकर खाने से कोलेस्ट्रॉल को कम किया जा सकता है। अगर आप गेहूं के आटे में चकोर, करी पत्ते का चूरा, ओट्स का आटा सब मिक्स कर लेते हैं और इसे दूध में भिगोते हैं तो इस आटे की रोटियां मुलायम भी बनेगी और इससे कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल में होगा। तो देखा फ्रेंड्स आपने, ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको बताया कि आप किस प्रकार कोलेस्ट्रॉल को कम कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।